Hello everyone, this is Satpal and you are watching Option Sailor. और आज का वीडियो है, इसमें मैं आपके साथ एक यूनिक strategy शेयर करने वाला हूं जो अभी तक मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस नहीं किया कभी। तो आज का वीडियो है, इसमें ये strategy मैं आपको बताऊंगा और ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अभी जो करंट मार्केट है उसमें एक वायबल टाइम बन रहा है जहां पे हम इसको ट्रेड कर सकते हैं। तो उसके पीछे का लॉजिक क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा और ये strategy क्या है, इसका सेटअप किस तरह से है और कैसे ये आपको ट्रेड करनी है, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए, आमतौर पे ये जो strategy है ये हम ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं, लेकिन यहाँ पे futures जो है उसको भी मैं इन्वॉल्व करूँगा। तो futures के थ्रू किस तरह से इसको ट्रेड करना है और क्या आपको यहाँ पे बेनिफिट मिलता है, रिस्क है वो यहाँ पे कम कैसे है, मतलब आपका जो रिस्क है वो बेयर मिनिमम होगा इस ट्रेड में, तो कैसे आपको ट्रेड करनी है ये मैं आपको बताता हूँ। मैं ये तो नहीं बोलूँगा कि रिस्क फ्री प्रॉफिट होगा, लेकिन हाँ आप ये कह सकते हो कि रिस्क का बिल्कुल बेयर मिनिमम होगा। तो एक प्रॉफिटेबल strategy है, लेकिन हमेशा आप इसको ट्रेड नहीं कर सकते हो। कुछ सर्टेन सिनेरियोज हैं जिनमें आप इसको ट्रेड कर सकते हो। तो ऐसा ही सिनेरियो अभी के मार्केट में डेवलप हो रहा है, तो उसी का फ़ायदा उठाने के लिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से हम इसको ट्रेड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, एक अच्छी और यूनिक चीज़ मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए मैं आपको स्क्रीन के ऊपर लेकर चलूँगा और वहाँ पर ये आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। लेकिन स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपने अभी तक Option Sailor के ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, लिंक पे जाके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। अपार्ट फ्रॉम that, जो न्यू ईयर का ऑफर मैंने रन किया था उसके ऊपर मुझे जो मैसेजेस आ रहे थे कि चलिए आप इसको पूरा मंथ एंड तक लेके जाइए, तो चलिए अपनी अपनी सबकी कुछ दिक्कत रहती हैं, तो मैं इसको पूरा जो थ्रू आउट जनवरी मंथ है वहाँ तक ये कंटिन्यू कर रहा हूँ, क्योंकि ये कल फिनिश हो जाना था जो ऑफर मैं रन कर रहा था उसके कल लास्ट डेट थी, लेकिन इसको मैंने और दो वीक के लिए एक्सटेंड कर दिया। तो आप चाहो तो इसका फ़ायदा उठा सकते हो, जहाँ पे आपको फोर्टी टू फिफ्टी परसेंट तक का डिस्काउंट मिल रहा है। तो चलिए, अगर आपने अभी तक Option Sailor के ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, लिंक पे जाके आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए अब स्क्रीन के ऊपर चलते हैं और देखते हैं कि ये strategy क्या है और कैसे आपको ट्रेड करनी है। तो देखिए, ये मैं आपको स्क्रीन के ऊपर ले आया हूँ। यहाँ पे आप देखिए निफ्टी अभी ट्रेड कर रहा है बाईस हज़ार के आसपास, ठीक है। It is trading at twenty one thousand nine hundred seventy nine, तो बाईस हज़ार के आसपास है ये निफ्टी ट्रेड कर रहा है। और अगर मैं futures को देखूं तो futures भी ऑलमोस्ट सिमिलर लेवल पे ट्रेड कर रहा है। यहाँ पे आप futures का प्राइस देखिए twenty one thousand nine hundred seventy one, तो मतलब पाँच दस पॉइंट का डिफरेंस है। तो जहाँ पे स्पॉट ट्रेड कर रहा है वहीं पे futures ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो ये सिनेरियो जहाँ पे इस strategy को हम ट्रेड कर सकते हैं उसका लॉजिक मैं आपको बता रहा हूँ। आमतौर पे क्या होता है, फ्यूचर और स्पॉट है उन दोनों में एक डिफरेंस रहता है। फ्यूचर है वो या तो नीचे ट्रेड करता है या ऊपर ट्रेड करता है। तो futures जब स्पॉट से ज़्यादा ऊपर ट्रेड कर रहा हो वहाँ पे बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नहीं बनती है इस ट्रेड को लेने की, लेकिन हाँ जब दोनों एक साथ ट्रेड कर रहे हों वहाँ पे हम इस ट्रेड को ले सकते हैं। तो अगर मैं अगले मंथ का आपको फ्यूचर दिखाऊं तो वहाँ पे देखिए आपको डिफरेंस नज़र आएगा।
यहाँ पे आप देखिए जो futures है ये ट्रेड कर रहा है twenty two thousand one twenty four पे, तो मतलब थोड़ा सा ऊपर ट्रेड कर, बहुत ज़्यादा ऊपर तो नहीं है लेकिन थोड़ा सा ऊपर ट्रेड कर रहा है, क्योंकि बाईस हज़ार के आसपास है स्पॉट है और जो futures है वो सौ सवा सौ पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो ये देखिए ये जो डिफरेंस है, जो नेक्स्ट मंथ है उसमें ये डिफरेंस है, ये 125 या आप बोल सकते हो 140 के आसपास का है, और जो करंट मंथ है उसमें बिल्कुल सेम ट्रेड कर रहे हैं फ्यूचर और स्पॉट, ठीक है। तो होता क्या है आमतौर पे futures और स्पॉट हैं ये दोनों कन्वर्ज होते हैं। अगर आप आपको ट्रेडिंग की अच्छी खासी समझ है, काफ़ी टाइम हो गया तो आप इस बात को जानते भी होंगे। बाकी अगर आप नए हो तो मैं आपको बता दूं, स्पॉट और फ्यूचर है उन दोनों में एक डिफरेंस होता है। जैसे स्पॉट अगर सौ रुपये पे ट्रेड कर रहा है, निफ्टी मान लीजिए सौ रुपये पे ट्रेड कर रही है, तो आप देखोगे कि निफ्टी का जो फ्यूचर है वो एक सौ दस रुपये पे ट्रेड कर रहा है, या वन ट्वेंटी पे ट्रेड कर रहा है, या वन थर्टी पे ट्रेड कर रहा है, या हो सकता है वो सौ से नीचे नाइन्टी रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा हो। तो futures है वो स्पॉट के बराबर नहीं होता, आमतौर पे थोड़ा सा ऊपर या नीचे ट्रेड करता है। अगर ऊपर ट्रेड करता है तो उसको बोलते हैं कि प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है, और अगर नीचे ट्रेड करता है तो उसको बोलते हैं डिस्काउंट पे ट्रेड कर रहा है फ्यूचर, ठीक है। तो आमतौर पे प्रीमियम पे ट्रेड करता है। और इसमें होता क्या है कि जैसे जैसे हम एक्सपायरी के पास में जाते हैं, जो futures का प्राइस है वो जो स्पॉट का प्राइस है उसके तरफ आना स्टार्ट कर देता है, और एक्सपायरी डे वाले दिन फ्यूचर और स्पॉट दोनों बिल्कुल सेम हो जाते हैं। अगर futures का प्राइस है वो दस रुपये ऊपर ट्रेड कर रहा है और स्पॉट का प्राइस है वो दस रुपये नीचे ट्रेड कर रहा है, तो जैसे जैसे हम एक्सपायरी के पास में जाएंगे जो futures है वो स्पॉट के पास आना स्टार्ट हो जाएगा, मतलब दस रुपये नीचे आएगा। और अगर वो नीचे ट्रेड कर रहा है तो दस रुपये ऊपर आएगा। क्यों? क्योंकि एक्सपायरी डे वाले दिन फ्यूचर और स्पॉट वो अलग अलग नहीं हो सकते, वो सेम लेवल पे उनको आना पड़ता है। इसको कन्वर्जेंस बोलते हैं कि दोनों कन्वर्ज हो जाते हैं, मतलब दोनों जैसे मंथ स्टार्ट होता है स्पॉट यहाँ पे है और futures यहाँ पे है, मतलब थोड़ा सा ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। लेकिन जैसे जैसे एक्सपायरी के पास में हम जाते हैं दोनों क्या होते हैं, कन्वर्ज होते आते हैं और एक्सपायरी डे वाले दिन दोनों सेम लेवल पे पहुंच जाते हैं। इस चीज़ को आप ध्यान रखिए। इस मतलब ये जो एक चीज़ है जो इनपुट मैं आपको बता रहा हूँ कि फ्यूचर और जो जो ये पूरी थ्योरी मैं आपको बता रहा हूँ उसका लॉजिक क्या है, मतलब जो ये ट्रेड है उसका लॉजिक क्या है, मैं खुद कंफ्यूज हो रहा हूँ। जो इस ट्रेड का लॉजिक क्या है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि फ्यूचर और स्पॉट है उन दोनों के बीच में डिफरेंस होता है, ठीक है। तो हालांकि आमतौर पे मेरे पास काफ़ी कमेंट आते हैं कि मैं चीज़ों को बहुत ज़्यादा रिपीट करता हूँ, बट I want कि चलिए अगर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो उसमें अगर मैं मेरी तरफ से मेहनत कर रहा हूँ, आप भी दस बारह मिनट अपने दे रहे हो, तो मैं चाहता हूँ कि जो मैं बता रहा हूँ वो पूरा आप समझो, ताकि मेरा बनाना है वो भी सफल हो और आपका जो टाइम दे रहे हो वो आपका भी सफल हो। इस वजह से मैं चीज़ों को आमतौर पर रिपीट कर देता हूँ। तो अगर आप जानते हो तो आपको बड़ा इरिटेटिंग लगता होगा, लेकिन जो नहीं जानता उसके पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए कि उसको भी समझ आए चीज़ें, सबको साथ लेके चलें। तो लॉजिक ये है कि फ्यूचर और स्पॉट है वो दोनों एक उन दोनों में एक डिफरेंस होता है और एक्सपायरी के पास में वो दोनों कन्वर्ज हो जाते हैं। लेकिन अभी का सिनेरियो क्या है कि फ्यूचर और स्पॉट है दोनों सेम लेवल पे ट्रेड करें करंट मंथ के। मतलब जो फैब का मंथ है वो तो आप यहाँ पे देखिए, इसमें जो डिफरेंस है वो ऑलमोस्ट 130 140 पॉइंट का है, लेकिन ये फैब का है, जो जनवरी जो करंट मंथ है उसमें दोनों सेम पे ट्रेड कर रहे हैं। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, जनवरी मंथ जो है इसमें futures का प्राइस और जो स्पॉट का प्राइस है दोनों बिल्कुल सेम है। तो यहाँ पे आपको एक calendar spread को ट्रेड करना है। अब calendar spread जो हम ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं सेम वही हम ट्रेड करेंगे लेकिन futures में। और यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा होगा, यहाँ पे करंट मंथ है वो नीचे ट्रेड कर रहा है और नेक्स्ट मंथ है वो ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो जो प्राइस नीचे ट्रेड कर रहा है, जो सस्ता है उसको हम बाई करेंगे और जो महंगा है उसको हम सेल करेंगे। तो महंगा कौन सा है, नेक्स्ट मंथ जो फैब का है वो ऑलमोस्ट 150 पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा है तो उसको हम सेल कर देंगे और जो करंट मंथ है वो नीचे ट्रेड कर रहा है उसको हम बाई कर लेंगे। तो एक आप कह सकते हो एक calendar spread को ट्रेड करेंगे लेकिन उसको हम रिवर्स कर रहे हैं कि नॉर्मली क्या करते हैं हम जो करंट मंथ है उसको सेल करते हैं, नेक्स्ट मंथ को बाई करते हैं, लेकिन ये हम ऑप्शंस में करते हैं। क्यों? क्योंकि ऑप्शंस में थीटा डीके होता है, लेकिन futures में थीटा डीके नाम की कोई चीज़ होती नहीं है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, करंट मंथ को बाई करेंगे क्योंकि वो नीचे ट्रेड कर रहा है और नेक्स्ट मंथ के फ्यूचर को हम सेल करेंगे क्योंकि वो ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए जो जनवरी है, जनवरी मंथ का फ्यूचर है ये मैं बाई कर लेता हूँ। जनवरी मंथ का फ्यूचर है ये मैंने बाई कर लिया यहाँ पे आप देखिए। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं नेक्स्ट मंथ को लगा लेता हूँ, ट्वेंटी नाइन्थ फैब को एक्सपायरी है, तो इसका जो फ्यूचर है इसका एक लोट मैं सेल कर दूंगा। क्यों? क्योंकि ये ट्रेड कर रहा है ऊपर, जो महंगा है उसको आपको सेल करना है। अब आप देखिए ये आपका पे ऑफ चार्ट बनता है। जस्ट ए सेकेंड, इसमें अच्छा ये सॉफ्टवेयर की कुछ ग्लिच है, इसने futures का प्राइस जो हमने बाई किया है वो ज़ीरो रुपये पे पकड़ लिया है, ज़ीरो नहीं है इसका प्राइस। इसको मैं एक सेकेंड अपडेट कर देता हूँ। हमने जैन का फ्यूचर बाई किया है, ये ट्रेड कर रहा है बाईस हज़ार पे, तो इसका एक लोट मैं बाई कर लेता हूँ। ठीक है, तो अब आप देखिए ये मेरा पे ऑफ चार्ट बनता है। यहाँ पे अब आप देखिए आपका जो प्रॉफिट है वो साढ़े सात हज़ार रुपये का दिखा रहा है और मैक्स लॉस है वो ज़ीरो दिखा रहा है। हालांकि इसको देख के बहुत ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी सॉफ्टवेयर क्या एज्यूम कर रहा है कि मैंने futures जो है वो बाई, सॉफ्टवेयर है वो एक्सपायरीज को नहीं यहाँ पे कंसिडर कर रहा है। वो क्या कर रहा है कि futures मैंने बाई किया है बाईस हज़ार पे, ट्वेंटी टू थाउजेंड इलेवन मेरा बाइंग प्राइस है और मैं सेल कितने पे कर रहा हूँ, twenty two thousand one fifty nine पे। तो वो इसके बीच का जो डिफरेंस है वो पूरा प्रॉफिट मेरा दिखा रहा है। हालांकि ऐसा नहीं होने वाला है, क्यों? क्योंकि ये सेम फ्यूचर नहीं है, एक करंट मंथ का एक नेक्स्ट मंथ का है। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि ये जो प्राइस है मतलब यहाँ जहाँ पे मैंने बाई किया ये तो ट्रेड जब हम, मैं स्क्वायर ऑफ करूंगा कि मान लीजिए मैंने फ्यूचर को बाई किया, उसके बाद और सेम और कोई मैंने लेग ऐड नहीं किया है, उसके बाद मार्केट ऊपर जाता है और इस प्राइस पे अगर मैं सेल कर देता हूँ तो मेरा ये प्रॉफिट होगा जो यहाँ पे दिख रहा है। लेकिन अभी ये केस नहीं है, हालांकि सॉफ्टवेयर इसी की कैलकुलेशन यहाँ पे दिखा रहा है, लेकिन अभी केस ये नहीं है। अभी मैंने क्या किया है, जनवरी मंथ का फ्यूचर वो बाई किया है और नेक्स्ट मंथ का फ्यूचर है वो सेल किया है, ठीक है। तो इसके पीछे का लॉजिक क्या है, बेसिकली ये चीज़ मैं आपको क्यों बता रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, एक तो एज हमें ये मिलती है कि ये जो प्रॉफिट है ये ऑलमोस्ट रिस्क फ्री होता है, लेकिन ऐसा हमेशा आमतौर पे नहीं बनता है कि आपको इस तरह का ट्रेड मिलेगा। तो आपको एक तो देखना है कि कहाँ पे इस तरह का सेटअप बन रहा है कि करंट मंथ में जो फ्यूचर और स्पॉट है वो एक सेम लेवल पे ट्रेड कर रहा हो और नेक्स्ट मंथ है वो थोड़ा सा प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा हो। अगर इस तरह का सेटअप बनता है तो वहाँ पे आप इसको डिप्लॉय कर सकते हो, जहाँ पे अगेन मैं रिपीट कर देता हूँ, करंट मंथ है वहाँ पे फ्यूचर और स्पॉट है दोनों प्राइस सेम होने चाहिए, छोटा सा डिफरेंस होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो स्पॉट है वो ट्रेड कर रहा है बाईस हज़ार पे और जो futures है वो ट्रेड कर रहा है बाईस हज़ार एटी पे या ट्वेंटी टू थाउजेंड वन हंड्रेड पे। अगर इस तरह का डिफरेंस है तो फिर इसका कोई सेंस बनता नहीं है। लेकिन हाँ, अगर वो दोनों सेम पे ट्रेड कर रहे हैं और नेक्स्ट मंथ है वो सौ सवा सौ के प्रीमियम पे ट्रेड कर रहा है, तो ये फिर जो गैप है इसको हम प्ले करेंगे। हालांकि पूरा आपका प्रॉफिट नहीं होगा, यहाँ पे साढ़े सात हज़ार का प्रॉफिट आपको दिख रहा है, ये पूरा आपका प्रॉफिट नहीं होगा, लेकिन इसमें से तीन चार हज़ार रुपये आपको ज़रूर मिल सकते हैं। तो इसको बोलते हैं calendar spread, लेकिन ये हम futures में ट्रेड कर रहे हैं। और दूसरा थोड़ा सा रिवर्स हम जा रहे हैं, ऑप्शंस में क्या करते हैं हम, जो करंट मंथ है उसको सेल करते हैं, नेक्स्ट मंथ को हम बाई करते हैं। उसके पीछे का लॉजिक ये होता है कि वहाँ पे थीटा डीके होता है, जो कि करंट मंथ जहाँ का ऑप्शन हम सेल कर रहे हैं वहाँ पे ज़्यादा होता है और नेक्स्ट मंथ जहाँ का बाई कर रहे हैं वहाँ कम होता है। इस वजह से वो सेटअप वहाँ पे होता है। लेकिन ऑप्शंस वाला जो लॉजिक है वो futures में लागू नहीं होता है। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो सस्ता है उसको हम बाई कर रहे हैं और जो महंगा है उसको हम सेल कर रहे हैं। तो इस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो futures के calendar spread को, ठीक है। और इसको ट्रेड करने का सही टाइम है वो क्या है, ये मैंने आपको बता दिया है कि जब जो स्पॉट और futures है वो दोनों सेम प्राइस पे ट्रेड करे करंट मंथ का और नेक्स्ट मंथ वो प्रीमियम पे ट्रेड करे, उस टाइम पे आप इस ट्रेड को ले सकते हो। अपार्ट फ्रॉम that आप जो जैसे निफ्टी बैंक निफ्टी हो गया, उनमें भी ये पेयर ट्रेडिंग कर सकते हो कि निफ्टी का फ्यूचर मान लीजिए नीचे ट्रेड कर रहा है और बैंक निफ्टी वो थोड़ा सा ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो वहाँ पे आप क्या कर सकते हो, बैंक निफ्टी को सेल कर दीजिए, निफ्टी को आप बाई कर लीजिए। तो वो एक और STRATEGY बन जाती है। हालांकि किसी और वीडियो में मैं, मैं वो आपको बताऊंगा कि किस तरह से आपको ट्रेड करना है। फिलहाल के लिए आप ये मानिए कि futures का जो calendar spread है उसको हम किस तरह से ट्रेड कर सकते हैं। तो चलिए, यही एक STRATEGY थी जो मैं आपको बताना चाह रहा था कि कैसे आप इसको ट्रेड कर सकते हो। और क्योंकि अभी ये सेटअप मार्केट में बन रहा है तो मैंने एक क्विकली ये बता दिया एक वीडियो के थ्रू कि किस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो। बट स्टिल मैं आप सभी को यही बोलूँगा कि कोई भी ट्रेड मार्केट में लेने से पहले और पहले अपना एक बैक टेस्टिंग कर लीजिए, पहले पेपर ट्रेडिंग कर लीजिए, क्योंकि वो सही रहती है। तो अब आप शुरू में आपका जो आपकी गोल है वो ये होनी चाहिए कि मैं उस चीज़ को समझूँ, आप कि आपकी नॉलेज है वो इन्हेंस हो। शुरू में आप प्रॉफिट पे जंप मत कीजिए। तो जो चीज़ मैंने आपको बताई है उसको आप पहले आप इसी मंथ से और इसको आप बैक टेस्ट कर सकते हो, आप पेपर ट्रेड कर सकते हो, और जब आपको एक बार कॉन्फिडेंस आ जाए तब आप इसको ट्रेड करना स्टार्ट कीजिएगा। तो चलिए अब आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेक श्योर आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। This is Satpal signing off.